Welcome guys, क्या हाल चाल है आप सबके। तो यार इस टाइम मेरे पास है Asus VivoBook Pro 15 OLED Ryzen 7 4800H। मैं इसके ऊपर पूरी डिटेल वीडियो बना चुका हूं, अगर आपने देखी नहीं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके वो देख सकते हो। आज मैं बताने वाला हूं इसके अंदर कुछ कमियां, कुछ प्रॉब्लम्स मैंने देखी कि हाँ इसके अंदर ये ये चीज़ होनी चाहिए थी एक्स्ट्रा, और आगे आप भी याद रखो ताकि ये लैपटॉप्स में वो चीज़ें रहें। तो सबसे पहली चीज़ जो बताने वाला हूँ वो है इसमें जो एक चीज़ लैपटॉप्स में रहती है वो है एक इथरनेट पोर्ट। हाँ, बट उसका ज़्यादा यूज़ नहीं होता। इथरनेट पोर्ट क्या करता है, इथरनेट केबल को कनेक्ट करने के लिए, मतलब इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए केबल का यूज़ करके वो कनेक्ट करता है। बट आजकल वाईफाई चलता है हर जगह, तो हमें उसकी ज़रूरत घर में या फिर अपने वर्क में नहीं पड़ती है, तो कह सकते हैं कि हाँ उसका इतना यूज़ नहीं है। सेकेंड थिंग जो बहुत इंपॉर्टेंट थी वो चीज़ है थंडरबोल्ट पोर्ट। जी हाँ, थंडरबोल्ट पोर्ट आपको मालूम होगा काफ़ी फास्ट ये पोर्ट होता है। आप इमेजेस को, वीडियोस को एक्सटर्नल डिवाइस से बहुत फास्ट तरीके से शेयर कर सकते हो, चार्जिंग कर सकते हो, इससे डिस्प्ले को कनेक्ट कर सकते हो, टीवी कनेक्ट कर सकते हो उससे। तो वो इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिला है इसमें। उसकी जगह आपको मिल रहा है यहाँ पे टाइप सी, टाइप सी का यहाँ पे पोर्ट दिया गया है, ठीक है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। पर थंडरबोल्ट पोर्ट काफ़ी पोर्ट काफ़ी फास्ट रहता है, काफ़ी स्पीड से वो उसमें आप शेयर कर सकते हो डेटा। तीसरी चीज़ रैम इसके अंदर आपको सोलह जी बी देखने को मिल जाती है, बहुत है, रैम सही है, लेकिन आप उसको एक्सपेंड नहीं कर सकते। अगर आप चाहो अगर आगे एक्सपेंड करना तो वो आप नहीं कर सकते हो, इट्स ओके, ये भी कोई बात नहीं है। लास्ट चीज़ है वो है हमारी एस एस डी। जी हाँ, यहाँ पे पाँच सौ बारह जी बी की हमें एस एस डी दी गई है, बट उसको हम एक्सटेंड नहीं कर सकते, एक्सपेंड नहीं कर सकते उसको। अगर आप चाहो कि हाँ मैं पाँच सौ बारह जी बी में और ऐड कर दूँ जिससे मेरे उसका साइज़ बढ़ जाए, बट आप ऐसा नहीं कर सकते, आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। आपको अपनी पाँच सौ बारह जी बी इसमें से निकाल के अपने ख़रीद के आपको इसके अंदर डालनी पड़ेगी। वो आप कर सकते हो वन टी बी की या फिर पाँच सौ। तो एक ये चीज़ मुझे इसके अंदर कमी दिखी, बाकी सारी चीज़ें इसमें बढ़िया हैं। कैमरा भी अच्छा है इसका और डिस्प्ले भी अच्छी है इसका। अब एक नया वर्जन भी आ गया है जिसमें आपको वन टी बी देखने को मिल रही है, five eight zero zero H मिल रहा है, और ग्राफिक कार्ड आपको चार जी बी और थ्री जीरो फाइव जीरो देखने को मिलता है आर टी एक्स। तो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाऊंगा, आप देखिएगा ज़रूर। और आप अगर ख़रीदना चाहते हैं वो भी इसके सेम प्राइस में, जितने का मैंने ये लिया था, इसका प्राइस तो रिड्यूस हो गया है, सिक्सटी सेवन हो गया है, लेकिन मैंने सेवेंटी टू का ये लिया था और अभी उसी प्राइस में वन टी बी मिल रहा है आपको, सोलह जी बी और वन टी बी साथ में एस एस डी, वो भी आपको सेवेंटी टू थाउजेंड में मिल रहा है एसएस की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, अगर आपको पसंद आए तो जाके देखना। तो इतना ही था इस वीडियो में। I hope you like this video, तो शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर मोर सच वीडियोस के लिए। Thank you for watching this video, bye.